Punjab ਦੇ ਸਾਬਕਾ ਵਿੱਤ ਮੰਤਰੀ ਅਤੇ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਸੀਨੀਅਰ ਆਗੂ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਨੇ ਅੱਜ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਹੱਥ ਛੱਡ ਕੇ ਭਾਜਪਾ ਦਾ ਪੱਲਾ ਫੜ ਲਿਆ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਦੋ ਵਾਰ ਵਿੱਤ ਮੰਤਰੀ ਅਤੇ ਪੰਜ ਵਾਰ ਵਿਧਾਇਕ ਰਹਿ ਚੁੱਕੇ ਹਨ। ਉਹ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਤੋਂ 2017 ਦੀਆਂ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਚੋਣਾਂ ਵਿੱਚ ਬਠਿੰਡਾ ਸ਼ਹਿਰ ਤੋਂ ਚੋਣ ਜਿੱਤੇ ਹਨ। ਇਸ ਨੂੰ Punjab ਦੀ ਸਿਆਸਤ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਹਲਚਲ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ Punjab ਦੇ ਸਾਬਕਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਮੰਤਰੀ ਅਤੇ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਚੋਟੀ ਦੇ ਆਗੂਆਂ ਵਿੱਚ ਗਿਣੇ ਜਾਂਦੇ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਭਾਜਪਾ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣ ਗਏ ਹਨ ਅਤੇ ਪਾਰਟੀ ਤੋਂ ਅਸਤੀਫਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਨੂੰ ਦੋ ਪੰਨਿਆਂ ਦਾ ਪੱਤਰ ਵੀ ਲਿਖਿਆ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਟਵਿੱਟਰ ਤੇ ਵੀ ਸਾਂਝਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। Punjab ਦੇ ਕਾਂਗਰਸੀ ਲਗਾਤਾਰ ਭਾਜਪਾ ਦਾ ਪੱਲਾ ਫੜ ਰਹੇ ਹਨ। ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਬਾਦਲ ਨੂੰ ਪਾਰਟੀ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਕਰਕੇ ਭਾਜਪਾ ਇੱਕ ਮਜ਼ਬੂਤ ਸਿੱਖ ਚਿਹਰੇ ਨਾਲ Punjab ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਪਕੜ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰੇਗੀ। ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਦੇ ਸਿਆਸੀ ਜੀਵਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਸ ਜੀਵਨ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ 1995 ਵਿੱਚ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਤੋਂ ਕੀਤੀ ਸੀ। 2007 ਤੋਂ 2010 ਤੱਕ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਬਾਦਲ ਨੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਬਾਦਲ ਦੀ ਸਰਕਾਰ 'ਚ ਵਿੱਤ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਵੀ ਕੰਮ ਕੀਤਾ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਉਪ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸੁਖਬੀਰ ਬਾਦਲ ਨਾਲ ਵਿਵਾਦ ਕਾਰਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਿੱਤ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਅਹੁਦੇ ਤੋਂ ਅਸਤੀਫਾ ਦੇ ਕੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੂੰ ਅਲਵਿਦਾ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ 2017 ਦੀਆਂ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਚੋਣਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖਦੇ ਹੋਏ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਰਲੇਵਾ ਕਾਂਗਰਸ 'ਚ ਕਰ ਲਿਆ। ਜਨਵਰੀ 2016 ਵਿੱਚ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਨੇ ਪੀਪੀਪੀ ਨੂੰ ਭਾਰਤੀ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਕਾਂਗਰਸ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਫਰਵਰੀ ਮਾਰਚ 2017 ਵਿੱਚ ਬਠਿੰਡਾ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਹਲਕੇ ਤੋਂ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਤੋਂ ਚੋਣ ਲੜੀ ਤੇ ਜੇਤੂ ਰਹੇ। ਅਖੀਰ ਹੁਣ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਤੋਂ ਅਸਤੀਫਾ ਦੇ ਕੇ ਭਾਜਪਾ 'ਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਗਏ ਹਨ।
जितनी दिल्ली की प्रेस कोर आई है, मैं आप सबका यहाँ पहुँचने पे thank you for coming to cover this event. आज बैठे हैं तो सबसे अ, मैं पीयूष जी का धन्यवाद करता हूँ। इनकी कोशिश और काविश की वजह से आज मैं आज इस प्रेस ब्रीफिंग में बैठा हूँ। हमारे Punjabi में एक कहावत है कि अ, मैं आया बीजेपी के दफ्तर में तो साहब आपने मुझे अपने हाथों पे नहीं, आपने मुझे अपनी आँखों पे बिठा लिया। इस बात का मैं धन्यवाद करता हूँ। अ, मुझे पीयूष जी तकरीबन तीस साल हो गुजरे हैं राजनीति में। राजनीति में अ, बहुत कम ऐसे मौके मिले हैं जब राजनीति में किसी शेर से मुलाकात हुई हो। कुछ दिन पहले मेरी एक शेर से मुलाकात हुई।
और उन्होंने, और वो भारत के गृह मंत्री, और उन्होंने मुझे एक बात कही जो मेरे को दिल को छू गई। उन्होंने मुझे बोला कि Punjab ने हिंदुस्तान के लिए 400 हमले झेले हैं। 400 मर्तबा हिंदुस्तान पे जब आक्रमण हुआ तो वो Punjab ने बर्दाश्त किया है। हम Punjab को अपने हाल पे नहीं छोड़ेंगे, हम Punjab को संवारेंगे, हम इसको सुधारेंगे और Punjab का जो वकार है उसको एक बार फिर बहाल करना है। और ये बात जो है ये मुझे छू गई। And as someone who reflects anxiously in every day on the future of Punjab, मैं फिक्रमंद रहता हूं Punjab के हाल पे और Punjab के आने वाले हाल पे। और ये जो Punjab की धरती है ये शेरों को जन्म देने वाली धरती है। ये वो धरती है जिसको भगवान ने हरे खेतों और दरियाओं से ऐसे सजाया जैसे मेहंदी से किसी दुल्हन को सजाते हैं। तो फिक्र मुझे इसी बात का रहता है कि इस धरती मां को मुसीबतों ने आके घेर लिया है। वहां गुर्बत है, गरीबी है, रिश्वत है, अनपढ़ता है, नशाखोरी है, वहां पर वतन दुश्मन कार्रवाइयां हैं और इनका कोई ना कोई हल होना चाहिए। हर दूसरा खानदान Punjab में आ, पाकिस्तान से आके बसा हुआ है। Every second family has actually emigrated from Pakistan. और आपकी तो उम्र बहुत कम है, शायद इसको आपको दिलचस्पी भी इसकी आपको कम होगी, पर 10 लाख आदमी थे जो जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान का विभाजन हुआ तो 10 लाख आदमी कत्ल हुआ हमारा। लाखों माएं थी हमारी जिनके सिरों से चादरें छीन ली गई। हमारी बेटियां थी जिनके सिरों से दुपट्टे नोच लिए गए। लाखों बुजुर्ग थे हमारे जिन्होंने, जिनके जवान लाठियां थी जो बुढ़ापे का सहारा थी वो टूट गई। 10 लाख आदमी कत्ल हुआ। फिर जाके 15 अगस्त 1947 का सूरज चढ़ते हमने देखा था और इस उम्मीद से आए थे कि ये किसी आजाद मुल्क में जा रहे हैं, मेहनत और मोहब्बत से अपने आने वाली नस्लों का हम कोई जो भविष्य है वो बनाएंगे। तो इस बात का हमेशा हमें Punjab वाले लोगों को ये फिक्र रहता है कि you know, वो जो सपने थे वो सपने जो हैं वो साकार होने चाहिए। तो वैसे तो आ, कभी आपने you know नहीं सुना होगा कि बुजदिल और Punjabi मायूसी और Punjabi, ये दरअसल दो जो शब्द हैं वो एक सांस में जमा नहीं हो सकते। आपने कभी नहीं सुना होगा कि ये बुजदिल Punjabi है या मायूस Punjabi है। इसलिए मैं, और ये जो, ये जो Punjab के अंदर हर चीज अपने आप को देश के लिए कुर्बान कर देना, ये जो क्वालिटीज हैं Punjab के लोगों की, ये बाजारों से नहीं मिलती, हाट से खरीद के नहीं ला सकते, ये भगवान की नुसरत से मिलती है। तो Punjab ने एक बहुत बड़ा योगदान दिया है इस देश के निर्माण में, पर आज भी हम देख रहे हैं कि कुछ सफ़े जो हैं हिंदुस्तान के निर्माण में अभी भी खाली पड़े हैं, कोरे पड़े हैं, और Punjab इन सफ़ों की, इन पेजेस की रौनक बन सकता है, बशर्त इसको अच्छे आदमी, कोई लायक आदमी, कोई वतन परस्त लोग इसको चलाने के लिए आ जाएं। तो आज इसी फिक्र के साथ आज भारतीय जनता पार्टी इस आस और उम्मीद के साथ यहाँ शामिल हो रहे हैं कि कोई शख्सियत परस्त इंसान नहीं है, पर भारतीय जनता पार्टी का और प्रधानमंत्री मोदी जी का एक ट्रैक रिकॉर्ड है हिंदुस्तान के लिए। पिछले जो आठ साल गुजरे हैं, डिप्लोमेटिकली हिंदुस्तान जो है बहुत मजबूत हुआ है। रूस से भी दोस्ती रख ली, America को भी हाथ में ले लिया, चीन को भी आंखें दिखा दी, और पीयूष जी शायद इस बात की तायीद करेंगे कि बहुत सस्ता तेल मिल गया हिंदुस्तान को। अगर सस्ता तेल ना मिलता तो देश में बहुत महंगाई होनी थी। आज यूरोप में, नॉर्थ America में महंगाई बहुत है, अगर ये सस्ता तेल ना होता तो हालात बिगड़ सकते थे। हिंदुस्तान की जो इकोनॉमिक पॉलिसीज हैं पिछले आठ साल से, जो मोदी जी की खास करके पीएलआई जो स्कीम आई है, वो मेक इन इंडिया की जो सारा है, वो देखे उसकी वजह से हिंदुस्तान दुनिया की फैक्ट्री बन जाएगा। हिंदुस्तान वो हिंदुस्तान नहीं रहेगा जो आपने और मैं जिसको जानते हैं, हमारे बचपन वाला हिंदुस्तान नहीं है। हिंदुस्तान ने तरक्की बहुत करनी है। सवाल सिर्फ एक ही है कि उस हिंदुस्तान में Punjab का क्या मुकाम होगा, Punjab उस हिंदुस्तान में कहां खड़ा होगा। कि एक, एक टाइम था हिंदुस-, Punjab हिंदुस्तान के माथे का चांद हुआ करता था। कोई बहादुरी का मेडल आता था, पूछने की बात नहीं है, वो Punjab से ही होता था। किसी से कोई खेल में कोई मेडल आता था, वो Punjab से ही आता था। Punjab स्लिप कर रहा है और आज ये जो चुनौतियां हैं, अगर इसको कोई ना कोई हमें कोई पटड़ी पे चढ़ा सकता है तो वो प्रधानमंत्री और उनकी जो टीम है, ये जो मेरे अग-, बगल में बैठे हैं, you running the fifth largest economy, the third largest military in the world, it's the seventh biggest you know country in the world.
और these are very exciting times to be a politician. These are very exciting times to be an Indian. You know, you could have actually been an Indian from 1947 to 1995. Nothing was happening for India, you know. And thanks to Modi ji, you know, वो जो आठ परसेंट नौ परसेंट जो ग्रोथ आ रही है इस वक्त मैं subject to correction sir we are a three point two five trillion dollar economy. जिस दिन हिंदुस्तान छह ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बन गया we will become a meaningful society no तो उस आस और उम्मीद के साथ आज बीजेपी और मोदी जी के you know जो इनका जो लीडरशिप है उसमें और उसमें Punjab और Punjab का और वैसे तो एक Punjabi में मुहावरा है कि दोस्ती में दुश्मनी में और आशिकी में इंसान को दिल तो बड़ा ही रखना चाहिए दिल छोटा नहीं रखना चाहिए। तो कांग्रेस को तो आज खैर बात कह के आज भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो रहे हैं। जिनके साथ कभी बैठ के पानी भी पिया हो उसके बारे में भी इंसान को बुरा बोलना नहीं चाहिए। बट मुश्किल ये थी कि how can you operate in a party which is at war with itself अपने साथ ही जंग है। धड़े बने हुए हैं। जो चार पांच धड़े होते हैं एक को लीडर ऑफ ऑपोजिशन बना देते हैं एक leader of you know legislator party बन जाता है एक लीडर ऑफ कैंपेन पार्टी एक दूसरे को साथ लड़ाई का you know वहां हर हर मतलब Punjab में नहीं हर कांग्रेस के हर स्टेट में यही हाल है। हम हम सियासत करते हैं मुल्क के लिए कोई कुछ ना कुछ you know अपनी कौम के लिए करेंगे। नो इस, इस, इस धरती माँ का कर्ज देना है हम कोई धड़ों की सियासत थोड़ी करेंगे। तो ये इस ये वजह है कि कांग्रेस जो है छोड़ने की नौबत पड़ी कि हम हमने धड़ों की सियासत थोड़ी करनी है कि एक हम जिस धड़े में है वो धड़ा आगे आए। सो मैं एक बार फिर पीयूष जी आपका और सारे मंच का मोदी जी का अमित शाह जी का और खास करके जो प्रेसिडेंट हैं उनको बधाई भी देनी चाहता हूं उनको एक्सटेंशन मिली है। तो नड्डा साहब का हमारे हमसाया हैं हमारे पड़ोसी हैं Punjab के। तो आ, आज एक नया सफर जो है उसकी शुरुआत कर रहे हैं। सो मैं ज्यादा लंबी बात नहीं आज करूंगा और भगवान से कि भगवान हमें हिम्मत दे भगवान हमें अकल दे कि हम इस देश की सेवा कर सके Punjab को आगे ले जा सकें। आज यही you know मेरे दिल के जो तासुरात हैं कि कैसे न कैसे देश आगे बढ़े।
और वैसे तो दिल की बातें करनी थी प्रेस के साथ, और दिल की बातें तो वो तो Punjabi ਚ ਹੀ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ, ਪਰ you know ਮਾਦਰੀ ਜ਼ੁਬਾਨ 'ਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਦਿਲ ਦੀ you know ਬੰਦਾ ਜਦੋਂ ਪਰ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਨਹੀਂ Punjabi, ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਲੈਣਾ ਪਿਆ। पर पर जब Punjab में जाऊंगा तो ऑफ कोर्स Punjabi में। सो एक Punjabi का एक एक शेर मैं ज़रूर कह दूंगा, अब, अब पता नहीं, एक बहुत बड़े शायर हुए हैं Punjab के, उन्होंने लिखा था कि ਮੈਂ ਹਾਰ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਵੀ, जब मायूसी भी होती है, ਅਸਾਰ ਜਿੱਤ ਦੇ ਵੇਹਨਾ ਆਂ, ਸਿਕੰਦਰ ਵੇਖਦਾ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਤਲਵਾਰ ਵੇਹਨਾ ਆਂ। और कहंदा है ਵਲੇ ਪਾ ਕੇ, ये बीजेपी के लिए है, ਵਲੇ ਵਲ ਪਾ ਕੇ, ਵਲੇ ਪਾ ਕੇ ਮੇਰੀ ਸੇਧੋਂ ਨਿਕਲ ਤੂਫਾਨ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਕੇ ਪਹਾੜ ਮੈਦਾਨ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। और ये मोदी जी के लिए है, ਫਕੀਰ ਹੁੰਦਾ ਹੋਇਆ ਵੀ ਬਹਿਨਾ ਮੈਂ ਸੁਲਤਾਨਾਂ ਦੇ ਤਖਤਾਂ ਤੇ, ਫਕੀਰ ਹੁੰਦਾ ਹੋਇਆ ਵੀ ਬਹਿਨਾ ਮੈਂ ਸੁਲਤਾਨਾਂ ਦੇ ਤਖਤਾਂ ਤੇ, ਵਕਤ ਰਹਿੰਦਾ ਏ ਵਕਤਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਵਕਤਾਂ ਤੇ। और कहंदा है, और ये ਅਖੀਰਲਾ ਬੰਦ है इस शेर का, ही सेज ਮਾੜੂ ਛੌ ਦੇ ਹੋਣ ਤੈਰਾਕ ਜਿਹੜੇ, जो दरियाओं में समुद्रों में तैरते हैं, ਮਾੜੂ ਸ਼ੌ ਦੇ ਹੋਣ ਤੈਰਾਕ ਜਿਹੜੇ, ਵੇਂਹਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਜੋਸ਼ ਸਮੁੰਦਰਾਂ ਦੇ, ਹੜ੍ਹ ਦੀਆਂ ਛੱਲਾਂ ਵਾਂਗੂ ਉੱਠਣ ਫਿਰ ਡਿੱਗਣ ਫਿਰ ਉੱਠਣ, ਹੜ੍ਹ ਦੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਚੜ੍ਹੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ। और लास्ट लाइन है, और ये लहू से लिख लो, अगर पेन नहीं है तो लहू से लिख लेना। ਕਹਿੰਦਾ ਪਲ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਬੁਲਬੁਲੇ ਦੀ, एक बुदबुदे ने कितना कितनी जिंदगी है, एक पल, एक पल की जिंदगी है। इस ਪਲ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਬੁਲਬੁਲੇ ਦੀ, ਪਰ ਦਰਿਆ ਤੇ ਚੋਟੀ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ है। एक पल भी रहना है पर दरिया से ऊंचा होकर रहना है। ये मोदी जी की शान है। बड़ा धन्यवाद, थैंक यू सर.